नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उत्तराखंड के सबसे लोकप्रिय न्यूज पोर्टल उत्तराखंड पोस्ट पर। मैं हूं अमित। उत्तराखंड में पिछले कुछ समय से भू-कानून का मुद्दा लगातार उठाया जा रहा है। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उत्तराखंड में भू-कानून का मुद्दा गर्मा गया है। भू-कानून के पक्ष में युवा एकजुट हो गए हैं। पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर युवा भू-कानून लागू करने की मांग पर जोरदार अभियान छेड़े हुए हैं। इसके लिए लोकगीत, एनिमेशन, पोस्टर्स तक का सहारा लिया जा रहा है। इन दिनों सोशल मीडिया पर हैशटैग भू कानून, हैशटैग उत्तराखंड मांगे भू कानून ट्रेंड कर रहा है। कुछ इस तरह के पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। लोग उत्तराखंड में भी himanchal pradesh की तरह ही सख्त भू कानून लागू करने की मांग कर रहे हैं। अब सवाल यह उठता है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि उत्तराखंड में लोग भू कानून लागू करने की बात कह रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं कि उत्तराखंड में तेजी से जमीनों की बिक्री हो रही है, इसका असर पर्यावरण पर पड़ रहा है और पर्यावरण खराब हो रहा है। लोग कह रहे हैं कि बाहर के लोग उत्तराखंड में आकर बस रहे हैं तो इससे उत्तराखंड की संस्कृति भी विलुप्त होती जा रही है। साथ ही लोगों का यह भी मानना है कि उत्तराखंड में तेजी से जमीन बिक्री हो रही है तो इससे कृषि भी खत्म होती जा रही है। इसलिए लोग सोशल मीडिया पर यह मांग कर रहे हैं कि उत्तराखंड में भी himanchal pradesh की तरह ही भू कानून लागू किया जाए। अब सबसे पहले यह जानते हैं कि आखिर उत्तराखंड और himanchal pradesh का भू कानून है क्या या इनमें क्या फर्क है। सबसे पहले जानते हैं उत्तराखंड का भू कानून क्या है। उत्तराखंड में देश के किसी भी कोने का नागरिक जमीन खरीद सकता है। उत्तराखंड राज्य बनने के बाद साल 2002 तक अन्य राज्यों के लोग उत्तराखंड में सिर्फ 500 मीटर वर्ग तक जमीन खरीद सकते थे। 2007 में यह सीमा 250 वर्ग मीटर की गई। इसके बाद 6 अक्टूबर 2018 में सरकार द्वारा नया अध्यादेश लाया गया। इसके मुताबिक उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश एवं भूमि सुधार अधिनियम 1950 में संशोधन का विधेयक पारित किया गया और इसमें धारा 143 क, धारा एक सौ चौवन दो जोड़ी गई, यानी पहाड़ों में भूमि खरीद की अधिकतम सीमा ही समाप्त कर दी गई। अब जानते हैं himanchal pradesh का भू कानून क्या है। himanchal pradesh में 1972 में बाहरी राज्य के लोग हिमाचल में जमीन नहीं खरीद सकते थे। 1972 में यहां लैंड रिफॉर्म एक्ट लाया गया। इस एक्ट के तहत हिमाचल में कृषि भूमि नहीं खरीदी जा सकती थी। गैर हिमाचली नागरिक को यहां जमीन खरीदने की इजाजत नहीं थी, लेकिन कमर्शियल प्रयोग के लिए यहां जमीन किराए पर ले सकते थे।
लेकिन 2007 में धूमल सरकार ने धारा 118 में संशोधन किया और कहा कि बाहरी राज्य का व्यक्ति जो हिमाचल में 15 साल से रह रहा है वो यहां जमीन ले सकता है। इसके बाद अगली सरकार ने इसे बढ़ाकर 30 साल कर दिया। himanchal pradesh में कृषि भूमि की खरीद लगभग नामुमकिन है। himanchal pradesh में tenancy and land reform act 1972 की धारा 118 में प्रावधान है कि कोई भी जमीन जो कृषि भूमि है उसे किसी गैर कृषि कार्य के लिए नहीं बेचा जा सकता। अगर उसे धोखे से बेच भी दिया जाए तो जांच के उपरांत यह जमीन सरकार में निहित हो जाएगी। जमीन मकान के लिए भूमि खरीदने के लिए सीमा निर्धारित है और यह भी प्रावधान है कि जिससे जमीन खरीदी जाए वह जमीन बेचने के कारण आवास विहीन या भूमि विहीन नहीं होना चाहिए। अब यह मामला विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उठा है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इसमें राजनीति ना हो। पूर्व सीएम हरीश रावत ने इस पर बयान देते हुए कहा है कि उत्तराखंड में कृषि योग्य भूमि की रक्षा की जानी चाहिए। कांग्रेस न सिर्फ भू कानून का समर्थन करती है बल्कि भूमि सुधार कानून की भी पक्षधर है। भाजपा सरकार ने वर्ष 2020 में भू कानून में बदलाव कर उत्तराखंडियत की भावना को कमजोर किया है। इससे गैरसैंण तक की जमीन बाहरी लोग खरीद चुके हैं। वहीं आम आदमी पार्टी भी इस मुद्दे पर कूद गई है। कर्नल अजय कोठियाल ने कहा है कि उत्तराखंड में हिमाचल की तर्ज पर मजबूत भू कानून बनाया जाना चाहिए। हम इस विषय पर और अध्ययन कर रहे हैं कि भू कानून को और मजबूत कैसे किया जा सकता है। पूरे उत्तराखंड में इस वक्त भू कानून को लेकर चर्चा हो रही है, खासकर himanchal pradesh के भू कानून का जिक्र भी हो रहा है। लोग इस मुद्दे पर अपनी राय रख रहे हैं। हमारा मकसद आप तक इस मुद्दे को सरल तरीके से पहुंचाना है, क्योंकि लोगों के मन में अभी भी कंफ्यूजन है, क्योंकि सोशल मीडिया से पूरी जानकारी नहीं मिलती है। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को Subscribe नहीं किया है तो उसे Subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।